नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग डिस्कशन करेंगे Long straddle strategy को कैसे एडजस्ट करनी होती है। बाय चांस अगर मार्केट मूव नहीं कर रही है तो हमें स्ट्रैटेजी को कैसे एडजस्ट करनी होगी। Short straddle strategy adjustments के ऊपर बहुत सारा वीडियोस अवेलेबल है। इनफैक्ट हमारे यूट्यूब चैनल पर भी दो वीडियोस है, एक intraday short straddle adjustments और एक पोजिशनल एडजस्टमेंट्स। लेकिन Long straddle का ऊपर बहुत ही कम वीडियो है। तो आज हम लोग सीखेंगे Long straddle को कैसे एडजस्ट करनी है। तो यहाँ पर दो तरीका होता है Long straddle को एडजस्ट करना। तो मैं दोनों ही तरीका यहाँ पर बताने वाला हूँ और मैं आपको बताऊंगा कौन सी परफेक्ट सिनेरियो होगा जहां पर आपको Long straddle बनानी है। तो वीडियो का अंत तक जरूर बने रहे। तो फ्रेंड्स, मैं हूं राजीव और आपका अपना चैनल updex में स्वागत करता हूं। अगर आप पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हो देन प्लीज़ कंसिडर सब्सक्राइबिंग और साथ में ये घंटी दबाना मत भूलिए, ताकि ऐसा इन्फॉर्मेटिव वीडियो अपलोड का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलती रहे। तो एनीवे, Long straddle strategy हम लोग कैसे एडजस्ट करेंगे वो देखते हैं। तो जैसे कि मैं आपको बताया, दो तरीका है Long straddle को एडजस्ट करना। तो पहला जो तरीका होगा वो क्या होगा, वो आपको एक इन्वर्टेड आयरन फ्लाई बनानी होगी। तो इन्वर्टेड आयरन फ्लाई आपको कब बनानी होगी, तो मैं यहाँ पर आपको पे ऑफ बना के दिखाऊंगा। मान लो आप bank nifty पर एक Long straddle बनाया, ये सोच के कि bank nifty तेजी से मूवमेंट दिखाएगा, इधर अप साइड में या फिर डाउन साइड में। लेकिन मान लो bank nifty साइडवेज चला गया, तो उस टाइम तो आपका लॉस होगा, क्योंकि ये एक डेबिट स्प्रेड स्ट्रेटजी है, तो इसमें आपका लॉस होगा, ठीक है। तो उसको आप कैसे एडजस्ट करोगे, तो मैं यहाँ पर पहले स्ट्रेटजी बना के दिखा देता हूँ। अभी bank nifty का स्पॉट चल रही है thirty six thousand eight hundred thirty one. तो मान लो आपने thirty six thousand eight hundred का एक straddle बनाया, तो यहाँ पर पहले हम लोग एक straddle बना लेते हैं, उसको फिर मैं बाद में आपको दिखाऊंगा कैसे एडजस्ट करनी होगी, ठीक है। तो bank nifty ऑप्शंस हम लोग सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर straddle, ठीक है, और ये क्या है, Long straddle. मान लो आपने अब मंथली सीरीज में ये स्ट्रेटजी बनाया, और आप हमेशा ये याद रखना कि जब भी आप डेबिट स्प्रेड बनाओगे तब भी आप हमेशा मंथली सीरीज में ही ट्रेड करना, क्योंकि मंथली सीरीज में प्रीमियम डीके थोड़ा कम होता है, ठीक है। तो हम लोग मंथली सीरीज में ये Long straddle बनाया। तो यहाँ पर अभी आप देखो मैक्सिमम प्रॉफिट कितना है? मैक्सिमम प्रॉफिट तो अनडिफाइंड है। आप पे ऑफ चार्ट में देख सकते हो कि ये इधर वे अपसाइड में जितना ऊपर जाएगा आपका प्रॉफिट ही होगा, डाउन साइड में जाने से भी आपका प्रॉफिट ही होगा। और आपका maximum loss is limited to thirty six thousand only, जितना आपका डेबिट हुआ, ठीक है। यहाँ पर आपका डेबिट कितना हुआ, जो कॉल ऑप्शन है, कॉल ऑप्शन का प्रीमियम था लगभग 840 और इसका है 605, तो ये लगभग 1440 रुपए का आपका डेबिट हो गया। तो वही आपका मैक्सिमम लॉस है। And that is why long straddle कोई एडजस्ट नहीं करते हैं, क्योंकि यहाँ पर लिमिटेड रिस्क है, limited in the sense defined risk है, जितना आपका डेबिट हुआ उतना ही आपका मैक्सिमम रिस्क है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूं, एक सब्सक्राइबर फ्रेंड ने मुझे बहुत बार रिक्वेस्ट किया कि long straddle adjustments के ऊपर एक वीडियो बनाइए, और उन्होंने मुझे व्हाट्सएप मैसेज भी किया बहुत बार, इसलिए आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो anyway thanks for putting your request, उसके वजह से आज मैं ये वीडियो बना पा रहा हूँ। तो चलिए, ये हो गया हम लोग का long straddle. तो मान लो आपने स्ट्रेटजी बनाया, बना के देखा कि bank nifty मूवमेंट नहीं दिखा रही है, हाल-, हालांकि ये nifty का चार्ट है, मैं यहाँ पर bank nifty का चार्ट ले आता हूँ। तो bank nifty मूवमेंट अगर नहीं दिखाती है तो आपका प्रीमियम डीके होगा, इजंट it. तो ऐसा होने से आपका जो लिमिटेड लॉस है वो पक्का होगा, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग बेटर इसको एडजस्ट करें ताकि जो लॉस है उसको हम लोग मिनिमाइज कर सकें। तो पहला जो तरीका है वो ये है कि आप यहाँ पर इन्वर्टेड एक आयरन फ्लाई बनाओ। इन्वर्टेड आयरन फ्लाई मतलब जैसे आपने यहाँ पर एक straddle बनाया, तो आप फार ओटीएम एक कॉल ऑप्शन को शॉर्ट करो और डाउन साइड में एक पुट ऑप्शन को शॉर्ट करो। ऐसा करने से क्या होगा, आपको थोड़ा बहुत क्रेडिट रिसीव होगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर मैक्सिमम लॉस 36,000 है, कुछ अगर आपको क्रेडिट रिसीव होता है तो उसके वजह से आपका लॉस थोड़ा कम होगा। तो bank nifty का केस में आप इधर 1000 पॉइंट्स नहीं तो डेढ़ हज़ार पॉइंट्स दूर में भी एक ओटीएम ऑप्शंस को सेल कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, मान लो आपने डेढ़ हज़ार पॉइंट्स दूर, सो कौन सी कॉल ऑप्शंस को आपको बाई करनी होगी, 38,300। सो ये वाली कॉल ऑप्शंस को हम लोग शॉर्ट करेंगे ताकि ये जो प्रीमियम है लगभग टू सिक्सटी रुपीज, ये प्रीमियम हमें रिसीव हो जाए, ठीक है। तो इसको हम लोग रिसीव किया और डाउन साइड में और एक पुट ऑप्शंस को हम लोग शॉर्ट करेंगे, तो डेढ़ हजार पॉइंट नीचे मतलब 35,300 का पुट ऑप्शन आपको सेल करनी होगी, ठीक है। तो ये अगर आप सेल करते हो तो यहाँ पर भी आपको कुछ क्रेडिट रिसीव होगा। सो ये पुट ऑप्शन होगा तो यहाँ पर आपको लगभग वन नाइन्टी रुपीज़ का क्रेडिट रिसीव हो रही है, तो इसको भी हम लोग ऐड कर देते हैं। तो अभी देखो आपका जो पे ऑफ है वो इस तरीके का निकल आया। तो यहाँ पर अभी मैक्सिमम लॉस देखो कितना हुआ, 24,800, पहले 36,000 था, लेकिन अभी आपका स्ट्रेटजी अनडिफाइंड प्रॉफिट नहीं देगा, मैक्सिमम प्रॉफिट 12,000 का ही होगा, क्योंकि आपने पोजीशन को हेज किया और ब्रेक इवन भी आपका थोड़ा बहुत श्रिंक हुआ। पहले आपका ब्रेक इवन बहुत दूर था, यहाँ था और डाउन साइड में यहाँ पर था, लेकिन अभी ब्रेक इवन थोड़ा श्रिंक हो गया, मतलब थोड़ा बहुत मूवमेंट होने से ही प्रॉफिट मिलेगा, ठीक है। तो ये एक इन्वर्टेड आयरन फ्लाई हो गया। तो ऐसा करने से आपका जो मैक्सिमम लॉस है वो थोड़ा बहुत कम हो जाएगा, ठीक है। और ये आपको कब करनी है, आप पहले Long straddle बनाया, उसके बाद आप देखो मार्केट मूवमेंट दिखा रही है कि नहीं। अगर मार्केट मूवमेंट नहीं दिखा रही है, मान लो इस टाइम बनाया, बना के देखा कि ये कंसोलिडेट कर रहा है, तो आपको इमीडिएटली यहाँ पर एक रिवर्स आयरन फ्लाई बनानी है या फिर इन्वर्टेड आयरन फ्लाई बनानी है, क्योंकि जो मोमेंटम था वो मोमेंटम अभी खो चुका है, ये अभी कंसोलिडेशन मोड में आया। तो ताकि आपका लॉस ज़्यादा से ज़्यादा ना हो, उसको मिनिमाइज करने के लिए आपको far OTM call and put options को शॉर्ट करनी होगी टू रिसीव सम क्रेडिट, ठीक है। और adjustments का मेन मोटो जो है वो प्रॉफिट कमाना नहीं होता है, that is to minimise loss. पहले आपका लॉस बहुत ज़्यादा हो रहा था, अभी लॉस थोड़ा मिनिमाइज होगा। और ऐसा करने से आपका क्योंकि ब्रेक इवन भी श्रिंक हुआ, तो इसलिए आपको थोड़ा बहुत मूवमेंट मिलने से भी प्रॉफिट मिलेगा, ठीक है। तो ये एक तरीका है Long straddle को एडजस्ट करना। और दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका ये है कि आप अपना जो Long straddle है इसको रोल अप नहीं तो रोल डाउन करो। रोल अप रोल डाउन ये सेम सीरीज में नहीं करना है, आपका नेक्स्ट सीरीज में करना है। तो आपको क्या करना होगा, जैसे आपने 800 का सी एन पी को शॉर्ट किया थर्टीथ सितंबर, अगर आपने देखा कि मार्केट इस एक ही लेवल पर ऐसे होवर कर रहा है, तो आपको नेक्स्ट एक्सपायरी मतलब अक्टूबर एक्सपायरी में इसको पहले क्लोज करना होगा, ठीक है। करंट जो पोजीशन है इसको क्लोज करो, क्लोज करने का बाद अक्टूबर एक्सपायरी में सेम स्ट्राइक पर फिर से Long straddle बनाओ, ठीक है। तो ऐसा करने से क्या होगा, यहाँ पर डेफिनेटली आपको थोड़ा बहुत तो लॉस भुगतना पड़ेगा, है कि नहीं। मान लो यहाँ पर आपने चार पाँच हजार का लॉस बुक किया, तो वो तो लॉस है ही, अगर आपने नेक्स्ट एक्सपायरी में इसको इम्प्लीमेंट किया, जैसे आपने देखा यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मान लो यहाँ पर आपने बनाया पोजीशन, बनाने के बाद ये ऐसा कंसोलिडेशन मोड में चला गया। उसके बाद देखो ये फिर सडनली नीचे आया, देन ये फिर से ऊपर की तरफ चला गया। अगर आपको लगता है कि इन फ्यूचर bank nifty या जो भी स्क्रिप्ट हो वो फ्यूचर में मूवमेंट दिखाएगी वो पक्का, देन ओनली आपको अपना पोजीशन को रोल अप या रोल डाउन करनी है। रोल अप या रोल डाउन मतलब आप नेक्स्ट एक्सपायरी में इसको शिफ्ट करो, ठीक है। सो ये परफेक्ट वर्ड शायद नहीं होगा रोल अप या रोल डाउन, मतलब आपको रोलिंग करना है, रोल करके नेक्स्ट एक्सपायरी में आपको शिफ्ट करनी है, ठीक है। सो इस तरीके से आप Long straddle को एडजस्ट कर सकते हो, लेकिन ये बेहतरीन तरीका नहीं है क्योंकि यहाँ पर आपने ऑलरेडी 5000 का लॉस बुक कर लिया, ठीक है। अगर नेक्स्ट एक्सपायरी में भी मूवमेंट नहीं दिखाती है तो आपका लॉस फिर बहुत ज़्यादा हो सकती है। तो आप कमेंट बॉक्स में ये बताइए आपके हिसाब से कौन सी एडजस्टमेंट्स टेक्निक ठीक है। तो ये है एडजस्टमेंट्स टेक्निक। अभी मैं आपको बताता हूँ Long straddle आपको कब बनानी है। देखो दोस्तों, Long straddle ना ये एक इवेंट बेस्ड स्ट्रैटेजी है, मतलब जब भी फ्यूचर में कोई इवेंट होगा देन ओनली आपको Long straddle बनानी है। अदरवाइज अगर कोई इवेंट नहीं रहता है तो मूवमेंट इतना दिखाने का चांसेस कम रहता है, ठीक है। तो अगर कोई इवेंट है सामने, मान लो आरबीआई पॉलिसी है, मतलब पॉलिसी में कुछ मेजर चेंजेस आने वाली है, देन आप Long straddle बना सकते हो, या बजट है या फिर कोई इंपॉर्टेंट इवेंट जैसे इलेक्शन है, उस टाइम आप Long straddle बना सकते हो। अदरवाइज अगर कोई भी ऐसा इवेंट नहीं है, सिर्फ टेक्निकल चार्ट या ओआई देख के आप Long straddle मत बनाओ, ठीक है। तो यही है Long straddle adjustments टेक्निक। तो आपको कमेंट बॉक्स में ये बतानी है कौन सी टेक्निक आपको पसंद आया। So that's all for today दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए इसको लाइक और शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.